2018 में देवेंद्र ने 190 बी सिलिकॉन सिटी में ऑफिस खोला। वहां उसने अपने ऑफिस में छह चपरासी व ड्राइवर की नियुक्ति की। इन्हें भारत सरकार का लोगो लगी खाकी रंग की वर्दी दी। देवेंद्र अपने साथ गाड़ी में गनमैन, ड्राइवर सुनील मंडलोई तथा अन्य लोगों को वर्दी पहनाकर बैठाता था। इससे ड्राइवर सतीश गावड़ ने शुभम तथा अन्य युवकों को बताया था कि देवेंद्र डाबर ने कई जगह दबिश दी है। देवेंद्र द्वारा उसके ऑफिस में काम करने वाले युवकों से कुक्षी, मनावर, खंडवा, देवास, खरगोन, इंदौर, अलीराजपुर, धार, झाबुआ, उदयनगर के शहरी व ग्रामीण क्षेत्रों के बड़े व्यापारियों की फाइल तैयार करवाई थी। देवेंद्र डाबर अपने साथियों के साथ मिलकर एक आयकर अधिकारी की तरह बर्ताव करता था और आयकर अधिकारी की तरह सफेद रंग की सफारी में घूमता था। इसमें सामने की ओर एक लाल रंग की प्लेट पर भारत सरकार का नाम व लोगो लगा होकर investigation officer, intelligence and criminal investigation department, New Delhi लिखा हुआ था। आगे पीछे लाल रंग से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लिखा हुआ था। देवेंद्र के स्पेशल 26 फिल्म की तरह बड़ी दबिश देने की तैयारी में था। बाद में शुभम व अन्य युवकों को मालूम पड़ा कि देवेंद्र व उसके साथी का रुपयों को लेकर आपसी विवाद होने से ऑफिस बंद करना पड़ा। उसके रिश्तेदार व दोस्तों को intelligence and criminal investigation department attachment section six का चीफ इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर बताता था। देवेंद्र डाबर ने शिकायतकर्ता शुभम साहू को सर्वेयर फील्ड ऑफिसर का पद रिक्त होने की जानकारी दी। दसवीं बारहवीं की मार्कशीट, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, Aadhaar card, PAN card, photo Shubham व पवन से लिए। फिर 10 अगस्त 2017 को शुभम साहू को नियुक्ति पत्र दिया। ऑफिस में 35-40 युवक आते थे। यहाँ शुभम व अन्य साथ में कम, काम करने वाले युवकों को फाइल दी जाती थी। इसमें अंग्रेजी में लिखना होता था। इन फाइलों को देवेंद्र, सुनील तथा रवि द्वारा चेक किया जाता था। ऑफिस की फाइलों व रजिस्टरों पर देवेंद्र, सुनील तथा रवि के हस्ताक्षर होते थे। कुछ दिनों बाद शुभम तथा अन्य युवकों ने देवेंद्र डाबर को नौकरी में अस्थायी से स्थायी करने के लिए कहा तो उसने प्रत्येक से पचास पचास हजार रुपयों की मांग की। इस पर शुभम व उसके दोस्त पवन द्वारा पच्चीस पच्चीस हजार रुपए दिए गए। इसी तरह देवेंद्र ने सुनील के माध्यम से मोहित जाधव व अन्य युवकों से इस नौकरी में अस्थायी से स्थायी पद पर नियुक्त करने के नाम पर लाखों रुपए लिए। इसके अलावा ऑफिस के रजिस्टर में करीब पचहत्तर युवकों के नाम थे। ये युवक जब भी वेतन की बात करते थे तो उन्हें आरोपियों द्वारा बताया जाता था कि सरकार के पास अभी बजट नहीं है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.